आज की यह वीडियो BA BSc BCom के थर्ड सेमेस्टर वाले छात्रों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली, क्योंकि आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि जो थर्ड सेमेस्टर में यानी चाहे बीए को, चाहे बीएससी को, चाहे बीकॉम के हो, उसमें आपको एक अनिवार्य प्रश्न पत्र की परीक्षा देनी होती है। और ये अनिवार्य प्रश्न पत्र यानी co-curricular subject की परीक्षा हर सेमेस्टर में देनी होती है। और आपको बी थर्ड सेमेस्टर में अनिवार्य प्रश्न पत्र का जो नाम है वो है मानव मूल्य और पर्यावरण अध्ययन, इसकी परीक्षा आपको देनी ही देनी होती है। और ये जो पेपर है वो एमसीक्यू टाइप होता है, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आते हैं टिक करने वाले। तो चलिए आते हैं मेन क्वेश्चन पे और बताते हैं आपको कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। आज की इस वीडियो का पहला प्रश्न है कि भैया, ठीक है, स्व मानव अस्तित्व का केंद्र है और डॉट डॉट अस्तित्व का केंद्र है, मतलब कि जो स्व है वो मानव अस्तित्व का केंद्र है, उसी तरह अस्तित्व का केंद्र क्या है, तो यहाँ पर भरा जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, सह अस्तित्व अस्तित्व का केंद्र है। क्वेश्चन को आप पहले अच्छे से समझ लीजिएगा तभी उसका उत्तर दीजिए, क्योंकि काफ़ी क्वेश्चन ऐसे आपको देखने को मिलेंगे जो आपको कंफ्यूज करेंगे, ठीक है, लेकिन आपको अच्छे से पहले क्वेश्चन को पढ़ लेना तभी उत्तर देना, जल्दबाजी नहीं करना आपके एग्जाम में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि संवैधानिक मूल्य नहीं है इन ऑप्शनों में से कौन सा, ठीक है, तो संवैधानिक जो मूल्य नहीं इन ऑप्शनों में से वो है इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं एक ऑप्शन है जिसमें संवैधानिक, भाई इसमें से कोई है ही नहीं, तो इसलिए इनमें से कोई नहीं हम टिक करेंगे, ठीक है। और आपको ध्यान रखना, मैं गारंटी नहीं ले रहा हूँ इस वीडियो के, मतलब इसमें जो क्वेश्चन दिए गए कि यही आएंगे, लेकिन हम अपने हिसाब से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में इंक्लूड किए हैं। बाकी भाई हम क्वेश्चन पेपर तो बना नहीं रहे, ठीक है, बाकी हेल्पफुल हैं आपके एग्जाम के लिए, ठीक है, सारे क्वेश्चन, तो वीडियो को पूरा देखते रहिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया डॉट डॉट चीज़ों को मान नहीं लेता है, तो भाई शरीर जो है वो चीज़ों को मान नहीं लेता, ये भरा जाएगा। फिलहाल इतना महत्वपूर्ण नहीं है, नहीं है, लेकिन फिर क्वेश्चन है तो हमको बताना भी बनता है आप सभी को। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि डॉट डॉट शरीर के पोषण, सुरक्षा और सही उपयोग के लिए जिम्मेदार जिम्मेदारी की भावना है कौन सी, ठीक है। तो इसमें से जो रिक्त स्थान में भरा जाएगा वो भरा जाएगा सी नंबर, यानी कि जो, ठीक है, आपका संयम शरीर के पोषण, ध्यान से सुनेंगे, जो संयम है वो शरीर के पोषण, सुरक्षा और सही उपयोग के लिए जिम्मेदारी की भावना है, ठीक है, संयम इन ऑप्शनों में से सी नंबर से उत्तर। अगला कह रहा कि स्वयं प्रकृति में डॉट डॉट है जबकि शरीर प्रकृति में डॉट डॉट है, मतलब कि यहाँ पर क्या फिल किया जाएगा, ठीक है, तो इसमें जो फिल किया जाएगा वो फिल किया जाएगा स्वयं प्रकृति में जागरूक है जबकि शरीर प्रकृति में भौतिक रासायनिक है, ठीक है, ये भरा जाएगा। पहले वाले में जागरूक भरा जाएगा और दूसरे वाले में भौतिक रासायनिक भरा जाएगा, इस बात को ध्यान रखेंगे, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, ठीक है, ये वाला। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि शरीर की प्रणाली डॉट डॉट तरीके से काम करती है, मतलब जो शरीर की प्रणाली वो किस तरह काम करती है उसके बारे में बताना, ठीक है। तो इसमें जो भरा जाएगा वो भरा जाएगा, ध्यान से सुने, भरा जाएगा स्वयं संगठित, क्योंकि शरीर की प्रणाली स्वयं संगठित तरीके से काम करती है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भैया स्वयं की मूल क्षमता को डॉट डॉट के रूप में जाना जाता है, यानी कि स्वयं की जो मूल क्षमता होती है उसको किस रूप में जाना जाता है, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है, तो यहाँ पर भरा जाएगा बी, ठीक है, स्वयं की मूल क्षमता को शक्ति के रूप में जाना जाता है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चुनने चखने की शक्ति क्षमता है इन ऑप्शनों में से, तो इतना महत्वपूर्ण नहीं, आप इग्नोर भी कर सकते हैं, लेकिन इसका उत्तर चलिए जान लीजिए, अपेक्षा, ठीक है, चुनने चखने की शक्ति क्षमता अपेक्षा है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि चुनना और चह, ठीक है, चाहना डॉट डॉट की गतिविधियां हैं, किस चीज़ की गतिविधियां भैया, शरीर की हैं, सेल्फ की हैं, मटेरियल की हैं, इनमें से कोई नहीं। तो नाइन नंबर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ये स्वयं की, यानी कि चुनना और, ठीक है, चाहना, ये स्वयं यानी कि सेल्फ की जिसको बोलते हैं, ठीक है, सेल्फ की गतिविधियां हैं, क्रियाकलाप हैं। ओके, और अगला क्वेश्चन करा कि डॉट डॉट की क्षमता है, लागत मूल्य है या फिर मूल्यांकन सामग्री है, क्या भरा जाएगा यहाँ पर? तो यहाँ पर भरा जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा बताइए, बी भरा जाएगा, ठीक है, अपेक्षा चयन चखना, ठीक है, की क्षमता है। ओके, अपेक्षा चयन की क्षमता है, यही भरा जाएगा, ठीक है, याद रखेंगे, अपेक्षा चयन की क्षमता बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला कह रहा है कि इच्छाओं, विचारों और उम्मीदों की गतिविधियों को एक साथ क्या कहा जाता है? तो याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ग्यारह नंबर का ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, इसको कह, कहा जाएगा, ठीक है, इमेजिनेशन, इसको क्या कहा जाएगा, इमेजिनेशन कहा जाएगा, याद रखेंगे। अगला है कि जहाँ शरीर के अंगों के बीच सामंजस्य होता है उसे डॉट डॉट किस रूप में जाना जाता है भाई? जहाँ पर शरीर के अंगों के बीच जो असामंजस्य, जो सामंजस्य, ये वाला वर्ड सुने होंगे ना, तो वही पूछा जा रहा है कि बीच सामंजस्य होता है तो इसको किस किस रूप में जाना जाता है? तो बारह नंबर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा बताइए कौन सेक्शन में, ये हो जाएगा आपका सी नंबर, ठीक है, स्वास्थ्य के रूप में जाना जाता है, ठीक है, बीच सामंजस्य होता है इसे स्वास्थ्य के रूप में जाना जाता है। तेरह नंबर जो प्रश्न है इसका जो यहाँ पर क्या भरा जाएगा, चलिए आपसे भी बताइए तेरह नंबर पे। तो यहाँ पर लिखा है कि व्यवहार, कार्य, शरीर या फिर मूल्य, समझ शक्ति क्या भरा जाएगा? तो तेरह नंबर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, याद रखेंगे महत्वपूर्ण है, ठीक है, जो तेरह का सही उत्तर बताइए कमेंट में। यहाँ पर भरा जाएगा, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे, शरीर का साधन है, ठीक है, शरीर का साधन है, सी नंबर, ठीक है। अगला की चुनने चखने की गतिविधियां हैं इन ऑप्शनों में से, तो चौदह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, निरंतर, बी नंबर। अगला है कि पंद्रह नंबर है कि डॉट डॉट की सहायता से स्वयं प्रकृति की खोज और उसके साथ अंतक्रिया करता है, कौन करता है भैया? तो पंद्रह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, वो करता है शरीर, शरीर की सहायता से स्वयं प्रकृति की खोज और उसके साथ अनंत क्रिया करता है। अगला है कि कोई भी इकाई जिसमें, ठीक है, केवल पहचानने और पूर्त करने की गतिविधियां होती है उसे क्या कहा जाता है? तो सोलह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इसको कहा जाएगा भौतिक इकाई। ओके, अगला कि दूसरों में उत्कृष्टता की स्वीकृत को क्या कहा जाता है? तो दूसरों में उत्कृष्टता की जो स्वीकार स्वीकारपन होता है, स्वीकृत होता है, उसको कहा जाता है, याद रखेंगे, उसको कहा जाता है, ठीक है, सम्मान। दूसरों में उत्कृष्टता की स्वीकृत को सम्मान कहा जाता है। सत्रह का बी नंबर सही उत्तर। अगला कह रहा है कि दूसरों में, एक मिनट, हाँ, अगला अट्ठारह नंबर है कि भौतिक सुविधाओं के उत्पादन और रख रखाव के लिए शरीर को शारीरिक रूप से नियोजित करना क्या कहलाता है? तो अट्ठारह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उसको कहेंगे श्रम। भौतिक सुविधाओं के उत्पादन रख रखाव के शरीर को शारीरिक रूप से नियोजित करना श्रम कहलाता है, यानी कि जो काम धंधे होते हैं, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है उन्नीस नंबर की विभिन्न संस्थाओं के साथ हमारे संबंधी में समस्याएं हमारे ए, किस कारण आती हैं? गलतफहमी के अनुमान या फिर भेदभाव के कारण। तो उन्नीस का जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। ठीक है, याद रखेंगे उन्नीस का ए हो जाएगा, विभिन्न संस्थाओं के साथ हमारी संबंधी, ठीक है, में समस्याएं हमारे अनुमान के कारण आती हैं, ठीक है। अगला है कि व्यापक मानव लक्ष्य सही समझ समृद्ध निडरता और यहाँ पर क्या भरा जाएगा, ठीक है, व्यापक मानव लक्ष्य सही समझ समृद्ध निडरता और क्या यहाँ पर भरा जाएगा? तो यहाँ पर भरा जाएगा, याद रखेंगे डी नंबर, ठीक है, यानी कि सह अस्तित्व, निडरता और सह अस्तित्व है। अगला है इक्कीस नंबर की जब हम प्रचलित धारणा के बारे में कुछ मानते हैं तो इसे क्या कहा जाता है? तो यहाँ पर भरा जाएगा, याद रखेंगे बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, सी नंबर भरा जाएगा, यानी कि पूर्व शर्त। जब हम प्रचलित धारणा के बारे में कुछ मानते हैं तो उसे पूर्व शर्त कहा जाता है, ठीक है। अगला है कि हम वास्तव में जो बनना चाहते हैं वो हमारा क्या है, सही समझ है या फिर प्राकृतिक स्वीकृत है या फिर पूर्व शर्त है, फिर मूल्य लक्ष्य है। तो बाईस नंबर जो प्रश्न दिख रहा है सही उत्तर हो जाएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, वो है प्राकृतिक स्वीकृत, ठीक है। जो बाईस दिख रहा है इसका सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर, यानी कि हम वास्तव में जो बनना चाहते हैं वो हमारा प्राकृतिक स्वीकृत है। ओके, अगला क्वेश्चन कह रहा कि क्या कि मनुष्य डॉट डॉट का सह अस्तित्व है, तो यहाँ पर भरा जाएगा, याद रखेंगे, ठीक है, यहाँ पर भरा जाएगा मनुष्य स्वयं और शरीर का सह अस्तित्व है, ठीक है, सी नंबर। अगला है कि स्वयं था मैं को भी कहा जाता है, मतलब कि यहाँ पर भरा जाएगा, ठीक है, भरा जाएगा चेतना, स्वयं था मैं को चेतना भी कहा जाता है, स्वयं था मैं को चेतना भी कहा जाता है, यहाँ पर ये भरा जाएगा डॉट डॉट में चेतना। ओके, अगला क्वेश्चन है कि भैया वस्त्र पोषण आदि, ठीक है, की स्व आ, की आवश्यकता है, सामग्री शरीर की आवश्यकता, फिर प्रकृति की, तो 25 नंबर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यहाँ पर भरा जाएगा वस्त्र पोषण आदि शरीर की आवश्यकता है, ठीक है। अगला कि विश्वास सम्मान खुशी आदि तो विश्वास, सम्मान और खुशी जो है, ठीक है, ये सब स्वयं की ज़रूरतें हैं, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ए नंबर। ठीक है, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि समय में स्वयं की ज़रूरतें, समय में स्वयं की ज़रूरतें निरंतर अस्थायी, निरंतर होती हैं और शरीर की ज़रूरतें अस्थायी होती हैं। मतलब कि पहले वाले जो डॉट डॉट है इसमें निरंतर भरा जाएगा और यहाँ पर अस्थायी भरा जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि शरीर की आवश्यकताएं अस्थायी होती हैं जबकि स्वयं की जो आवश्यकताएं होती हैं, ठीक है, वो क्या होती हैं, ठीक है, तो वो होती हैं सतत, ठीक है, बहुत कंटिन्यू चलने वाली। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि भौतिक सुविधाओं की आवश्यकता लिमिटेड मात्रा में होती है, यूनिट में, सामग्री में, किसमें होती है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर भौतिक सुविधाओं की आवश्यकता लिमिटेड मात्रा में होती है, बी नंबर सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया अगर ज़रूरतें स्वाभाविक रूप से स्वीकार्य हैं, ठीक है, ज़रूरतें स्वाभाविक रूप से स्वीकार्य हैं तो मैं इन्हें या फिर मैं उन्हें चाहता हूँ, ना खुशी या फिर लगातार सामग्री यूनिट क्या भरा जाएगा? तो तीस नंबर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अगर ज़रूरतें स्वाभाविक रूप से स्वीकार्य हैं तो मैं उन्हें लगातार चाहता हूँ। ठीक है, अगला क्वेश्चन की प्रकृति में डॉट डॉट की ज़रूरतें डॉट डॉट है और हम उन्हें लगातार चाहते हैं, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा यानी कि इकतीस नंबर दिख रहा है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, सॉरी समग्र मात्रात्मक यानी कि सी नंबर। प्रकृति में, ठीक है, याद रखेंगे, एक मिनट एक मिनट, पहले जो डॉट है उसमें भरा जाएगा सामग्री, यानी कि प्रकृति में सामग्री की ज़रूरतें मात्रात्मक हैं और हम, ठीक है, उन्हें लगातार चाहते हैं, तो सी नंबर भरा जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि शरीर की ज़रूरतें, शरीर के ज़रूरतें भौतिक रासायनिक चीज़ों से सुनिश्चित होती हैं, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा ए नंबर, भौतिक रासायनिक यहाँ पर भरा जाएगा। ठीक है, और तैंतीस नंबर जो प्रश्न दिख रहा है इसका सही उत्तर हो जाएगा, आपको बताना है कि मतलब कि डॉट डॉट यहाँ पर भरा जाएगा यूनिट, यूनिट द्वारा हम स्वयं के प्रति उत्तरदायी हो जाते हैं। ठीक है, किसके प्रति? यूनिट, कोई मतलब कि जैसे कि आपके घर में कितने यूनिट हैं, एक दो तीन चार पाँच, कितने लोग हैं, वही वाली बात हो रही है। ठीक है, अगला कह रहा है कि चुनना और इमेजिंग डॉट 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 जो यहाँ पर है उसमें क्या भरा जाएगा, तो इसमें भरा जाएगा, याद रखेंगे चौंतीस का हो जाएगा सी स्वयं। ठीक है, चुनना और इमेजिंग स्वयं की गतिविधियाँ हैं, मतलब कि आपका भी भाई इमेजिंग कर सकते हैं, किसी चीज़ को सिलेक्ट कर सकते हैं, वही बात हो रही है। अगला क्वेश्चन है कि मैं या फिर स्वयं मैं पहचानना और पूर्ति करना सही समझ पर निर्भर करता हूँ या फिर मानना पर निर्भर करता हूँ, क्या भरा जाएगा? तो पैंतीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मैं स्वयं मैं पहचानना और पूर्ति करना मानना पर निर्भर करता हूँ। ठीक है, अगला है कि जानना का अर्थ जानना का अर्थ आ, सही समझ पर निर्भर करता है, इसलिए यहाँ पर सही उत्तर भरा जाएगा बी नंबर, ठीक है। अगला कि जन जानना का अर्थ होना, तो छत्तीस का जो प्रश्न है इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सही समझ। जानना का अर्थ है सही समझ। भाई आप किसी चीज़ को जानेंगे तभी तो आप उसको समझ में आएगा कि हाँ भाई सही समझ है या नहीं है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया प्रत्येक मनुष्य डॉट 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 और या अस्तित्व है किस चीज़ का, तो यहाँ पर जो भरा जाएगा सैंतीस नंबर जो प्रश्न दिख रहा है यहाँ पर भरा जाएगा, पहले में भरा जाएगा, याद रखेंगे स्वयं, प्रत्येक मनुष्य स्वयं और शरीर का सह अस्तित्व है, बी नंबर। इसी प्रकार आपको परीक्षा में प्रश्न देखने को मिलेंगे, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि विभिन्न स्तरों पर सरकारी प्रतिबंधों को कम करना क्या कहलाता है, तो अड़तीस नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, उदारीकरण कहलाता है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि इच्छाओं, विचारों और उम्मीदों की गतिविधियों को एक साथ कहा जा सकता है, ठीक है, तो क्या कहा जा सकता है, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, इमे, ठीक है, इमेजिनेशन कहा जा सकता है, ठीक है, उनतालीस का सी। अगला है कि स्वयं और शरीर की गतिविधियों के माध्यम से एक दूसरे के साथ बातचीत करते हैं, मतलब स्वयं और शरीर, यहाँ पर क्या भरा जाएगा, स्वयं और शरीर, ठीक है, चयन की गतिविधियां के माध्यम से एक दूसरे के साथ बातचीत करते हैं, चयन या फिर चखना की गतिविधियों के माध्यम से एक दूसरे के साथ बातचीत करते हैं, यहाँ पर भरा जाएगा चयन, बी नंबर सही उत्तर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व व्यापार संगठन की स्थापना किस वर्ष हुई थी, बहुत ही हाई लेवल का, कॉमन टॉप लेवल का क्वेश्चन है। तो विश्व व्यापार संगठन की जो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी, सही उत्तर इसका हो जाएगा डी नंबर इकतालीस का। अगला कि वैश्वीकरण का संबंध है किस चीज़ से है, तो वैश्वीकरण का जो संबंध है वो है अर्थव्यवस्था के खुलेपन से, इसलिए बी नंबर सही उत्तर होगा, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न कह रहा है कि आधुनिक प्रबंधन सिद्धांत के जनक कौन है, तो आधुनिक प्रबंधन के जनक जनक है, फादर हैं हेनरी फेयोल, जो कि प्रमुख विद्वान और प्रमुख, ठीक है, एक तरीके से बोल सकते हैं कि विद्वान है, ठीक है, और हेनरी फेयोल, ठीक है, आधुनिक प्रबंधन के सिद्धांत के जनक या फादर कह सकते हैं आप लोग, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया डॉट डॉट यह सुझाव देता है कि ऊपर जाने या नीचे आने वाले प्रत्येक संचार को अधिकार की पंक्ति में प्रत्येक स्थिति से होकर प्रभावित होना है, ठीक है। तो संचार पैटर्न है, क्षैतिज संचार है या फिर आदि श्रृंखला है, क्या चीज़ है, तो यहाँ पर जो भरा जाएगा याद रखेंगे बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, वो भरा जाएगा यहाँ पर, ठीक है, आदि श्रृंखला, आदि श्रृंखला यह सुझाव देता है कि ऊपर जाने या नीचे आने वाले प्रत्येक संचार को अधिकार की पंक्ति में प्रत्येक स्थिति से होकर प्रभावित होना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि प्रबंधन को किस रूप में माना जा सकता है? तो बहुत महत्वपूर्ण ये भी प्रश्न है आप सभी के एग्जाम के लिए। तो प्रबंधन को, ठीक है, सटीक विज्ञान के रूप में जाना जा सकता है, ठीक है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ें। अगला प्रश्न है, इन ऑप्शनों में से जो भरा जाएगा यहाँ पर बी भरा जाएगा, क्योंकि प्रशासन व्यवसायिक उद्यम का वह चरण है जो संस्थागत उद्देश्यों के समग्र निर्धारण और उन उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए आवश्यक नीतियों से संबंधित है, इसलिए यहाँ पर प्रशासन भरा जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व का सबसे बड़ा पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है इन ऑप्शनों में से, ठीक है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें महासागर, ठीक है, इन ऑप्शनों में से विश्व का सबसे बड़ा पारिस्थितिकी तंत्र है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि एक प्रकृति पारिस्थितिकी तंत्र इनमें से आ, किस पर निर्भर करता है? आदमी पर निर्भर करता है, जानवरों पर है, फिर पौधों पर है, फिर ठीक है ऑटो चलित पे निर्भर करता है, ठीक है। वो आपको बताना, एक प्राकृतिक जो पारिस्थितिकी तंत्र होता है वो किस पर निर्भर करता है। बहुत ही सिंपल सा, बहुत हार्ड लेवल का क्वेश्चन, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक है, डी, वो ऑटो संचालित होता है, ठीक है, याद रखेंगे, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़, बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से ए, कौन सा मानव द्वारा निर्मित एक कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र है, ठीक है। तो आप कमेंट में बताइए, ठीक है, चलिए बताइए आप सभी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, कृषि पारिस्थितिकी तंत्र। कौन सा हो जाएगा सही उत्तर? पाँच, यानी कि नेक्स्ट क्वेश्चन का बी नंबर सही उत्तर हो जाएगा, कृषि पारिस्थितिकी तंत्र, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि मोर उन सांपों को खाते हैं जो मेढक खाते हैं, बदले में मेढक पौधों की पत्तियों को खाते हैं। मोर है क्या? प्राथमिक उपभोक्ता है, माध्यमिक उपभोक्ता है, ठीक है, कौन सा उपभोक्ता टाइप का है, ठीक है। तो इन ऑप्शन में से जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हो जाएगा कौन सा? डी, यानी कि खाद्य पिरामिड का शीर्ष है, ठीक है, मोर। और नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है कि पारिस्थितिकी तंत्र है इन ऑप्शनों में से, तो पारिस्थितिकी जो तंत्र है वो क्या है बताइए कमेंट में आप सभी। वो है समुदाय के आधार पर खुले और बंद हो दोनों, ठीक है, समुदाय के आधार पर खुले और बंद दोनों है पारिस्थितिकी तंत्र, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि पारिस्थितिकी तंत्र के जैविक घटकों में शामिल है, क्या क्या शामिल है, तो बताइए आप कमेंट सेक्शन में। तो इसमें जो शामिल है वो है ठीक है, निर्माता, उपभोक्ता और ठीक है डिंकपोजर, ठीक है, डिंकपोजर, ये सभी जैविक घटकों में शामिल हैं, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ए नंबर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भैया संपूर्ण जीवमंडल की वार्षिक शुद्ध प्राथमिकता उपभोक्ता कितनी है, यानी कि सौर संपूर्ण यानी कि जो पूरा का पूरा जीवमंडल है जहाँ पर लोग रहते हैं, जहाँ पर जीवन संभव है, ठीक है, वार्षिक यानी कि पर साल शुद्ध प्राथमिक, ठीक है, उत्पादकता कितनी है, उत्पादकता की बात हो रही है, उत्पादकता कितनी है, तो चलिए कमेंट सेक्शन में आप सभी बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर। चलिए बताइए जिन छात्रों को मालूम है। उत्तर हो जाएगा इस ऑप्शन का 170 अरब टन शुष्क भार कार्बनिक पदार्थ, यानी कि ए नंबर याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार आ चुका परीक्षा में ये वाला, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कौन सा कारक पारिस्थितिकी तंत्र की प्राथमिक ठीक है उत्पादकता को सबसे अधिक बार सीमित करता है, जो प्राथमिक उत्पादकता को सबसे अधिक, सबसे ज़्यादा बार सीमित करता है, उसका क्या नाम? चलिए कमेंट सेक्शन में आप सभी बताइए। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, सौर विकिरण और प्रकाश, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि ए, कम वर्षा, उच्च तापमान और ढीली और रेतीली मिट्टी वाले क्षेत्र में होने वाली वनस्पति को क्या कहा जाता है? चलिए कमेंट में बताइए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। इस प्रश्न का सही उत्तर आप लोग कमेंट में बताएंगे, ठीक है। चलिए बताइए, सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी नंबर, ठीक है, उसको कहा जाता है जेरोफाइटिक, ठीक है, जेरोफाइटिक के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि पारिस्थितिकी तंत्र परिवर्तन का विरोध करते हैं क्योंकि वे किस अवस्था में हैं? चलिए बताइए किस अवस्था में है, तो ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आप सभी के एग्जाम के लिए। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, यानी कि होमोस्टैसिस, बी नंबर सही उत्तर होगा, होमोस्टैसिस, ठीक है, स्टेसिस। अगला है कि पारिस्थितिकी तंत्र के दो घटक कौन से हैं इन ऑप्शनों में से, तो याद रखेंगे बहुत ही कॉमन, बहुत ही हार्ड लेवल का क्वेश्चन है आप सभी के एग्जाम के लिए। इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, सी नंबर, यानी कि जैविक और अजैविक, जैविक और अजैविक ये दो पारिस्थितिकी तंत्र के प्रमुख घटक हैं। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से सबसे स्थिर पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है, ठीक है, चलिए कमेंट में बताइए। तो इन ऑप्शनों में से जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, यानी कि महासागर। ओके, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि उपभोक्ता स्तर पर ऊर्जा भंडारण को क्या कहा जाता है? तो उपभोक्ता स्तर पर भंडारण को जहाँ जो कहा जाता है, याद रखेंगे बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, उसको कहा जाता है, बताइए कमेंट सेक्शन में आप सभी। चलिए, उसको कहा जाता है माध्यमिक उत्पादकता, यानी कि बी नंबर सही उत्तर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया प्राथमिक, ठीक है, प्राथमिक उत्पादकता क्या है इन ऑप्शनों में से, ठीक है। तो जो प्राथमिक उत्पादकता है इन ऑप्शनों में से वो है एक परितंत्र में प्रकाश के रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तन की दर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह होता है, ठीक है, तो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि कैसे होता है। तो याद रखेंगे बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, ए नंबर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि वो ठीक है यूनिडायरेक्शनल, ठीक है, प्रवाह होता है। अगला क्वेश्चन कह रहा है डॉट डॉट की गतिविधि में हस्तक्षेप के कारण कीटनाशकों में होने वाले प्रदूषण से पक्षियों के अंडे का छिलका पतला हो जाता है, तो किस कारण से? तो चलिए कमेंट में आप सभी बताइए। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ए, इसका जो प्रमुख कारण है से है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा सी नंबर, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है किसान का मित्र किसे कहा जाता है? सभी आपको अच्छे से मालूम होगा, कुछ मुझे, मुझे बताने की आवश्यकता है नहीं, आप सभी अच्छे पे जानते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही कॉमन, बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। चलिए कमेंट सेक्शन में आप सभी बताइए। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, केचुआ। आप सभी जानते हैं कि किसान का मित्र केचुआ होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि मृदा रोगा, ठीक है, रोगाणुओं पर अपने प्रभाव के माध्यम से अपघटन अपघटन को नियंत्रित करने वाले दो सबसे महत्वपूर्ण जलवायु कारक क्या हैं, ठीक है। तो याद रखेंगे, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन आप सभी के लिए और एग्जाम में कई बार पूछा भी जा चुका है। तो 21 नंबर मतलब कि ये जो प्रश्न है इसका जो सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, यानी कि तापमान और ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है, आर्द्रता और मिट्टी नमी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। तो इन ऑप्शनों में से जो एक सही कथन है, ठीक है, वो है गर्म और नम वातावरण अपघटन का पक्ष लेते हैं, जबकि कम तापमान और अवायवीयता अपघटन को रोकते हैं, ठीक है। तो इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर इसका ए नंबर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भैया निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया पोषक तत्व संरक्षण में मदद करती है, ठीक है। तो इसमें से जो प्रक्रिया है जो संरक्षण में मदद करती है, ठीक है, याद रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आप सभी के समक्ष प्रस्तुत है। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, यानी कि इस स्थिरीकरण, ठीक है, बी नंबर। अगला क्वेश्चन है कि पी ए आर का कितना प्रतिशत पौधों द्वारा कब्जा कर लिया जाता है, कितने प्रतिशत? तो याद रखेंगे पार का कितना प्रतिशत जो पौधों द्वारा कब्जा कर लिया जाता है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार आ चुका है। सही उत्तर हो जाएगा इसका नंबर डी नंबर, ठीक है, यानी कि बताइए कमेंट सेक्शन में डी नंबर बता दिया तब भी आप लोग नहीं देख पा रहे हैं। सही उत्तर हो जाएगा दो से चार, दो से दस प्रतिशत, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि प्रत्येक पोषी स्तर में एक निश्चित समय पर जीवित पदार्थ का एक निश्चित द्रव्यमान होता है, ठीक है, वो क्या कहलाता है? तो याद रखेंगे बहुत ही कॉमन, बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है, उसको कहा जाएगा, ठीक है, उसको कहा जाएगा खड़ी फसल, ठीक है। अगला प्रश्न है कि वन परितंत्र में जीवाणुओं और कवक सामान्यतः होते हैं, ठीक है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, इसमें होते हैं, ठीक है, डिंक, ठीक है, डिंक पोजर, बी नंबर सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया यदि पारिस्थितिकी तंत्र में, ठीक है, डिंग पोजर हटा दिया जाए तो क्या होगा, ठीक है, तो अगर आप हटा देंगे तो वहाँ पर होगा ये क्या होगा, वहाँ पर होगा ये कि खनिज चक्र बंद हो जाता है, ठीक है, क्या हो जाता है, खनिज चक्र जो होता है वो बंद हो जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि पारिस्थितिकी तंत्र है, आप सभी जानते भी हैं जो पारिस्थितिकी तंत्र है, अच्छे से आप सभी को बात मालूम है। चलिए कमेंट सेक्शन में इसका उत्तर आप सभी बताइए, देखते हैं कौन कौन से छात्रों को मालूम है इसका उत्तर, ठीक है, ओके। इसी तरह और भी आपको बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। फिलहाल बेसिक क्वेश्चन मैंने आप सभी के समस्त इंक्लूड कर दिए हैं, जो कि आपके एग्जाम में कुछ ना कुछ जरूर देखने को मिलेंगे। इसी टाइप के कुछ क्वेश्चन आएंगे। बाकी हमारी और भी वीडियो पढ़ी जिनको आप देख सकते हैं, और ये पीडीएफ आपको Telegram व्हाट्सएप पे मिल जाएगी। ज़्यादा हम वीडियो को नहीं खींच कर रहे हैं क्योंकि समय ज़्यादा है नहीं। आप अपने क्वेश्चन में इंटरनेट गूगल से पढ़ लेंगे और भी क्वेश्चन। Okay, bye bye.